Welcome to competition guru. आज आज हम इस क्लास में UGC NET के पेपर फर्स्ट की यूनिट फर्स्ट का टॉपिक है टीचिंग एप्टीट्यूड। आज हम वो स्टार्ट करने लगे हैं। टीचिंग एप्टीट्यूड के बारे में आज हम पढ़ेंगे कि टीचिंग एप्टीट्यूड क्या होता है, टीचिंग क्या होती है और एप्टीट्यूड क्या होता है, उसके अंदर कौन कौन से कंसेप्ट हैं, क्या क्या चीज़ें वेरी करती हैं, हमने उसके बारे में पढ़ना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं टीचिंग एप्टीट्यूड। हमने इसे पढ़ा टीचिंग एप्टीट्यूड के बारे में आज हमने पढ़ना है। तो टीचिंग क्या होती है? Teaching is a face to face interaction होती है, ठीक है ना, between the student and the teacher. Student और टीचर के बीच में जो इंटरेक्शन होती है उसे हम टीचिंग बोलते हैं कि teaching is a face to face, teaching is a face to face interaction between the student and the teacher. Student और टीचर के बीच में जो इंटरेक्शन होती है उसको हमने टीचिंग बोला। और सेकंड चीज में टीचिंग किसे बोला जाता है? टीचिंग इज अ, टीचिंग क्या है? Teaching is a learning oriented as learning is the modification of behaviour. ठीक है, टीचिंग क्या है? Teaching is a learning oriented है and learning is a modification of behaviour है। कि टीचिंग जो होती है वो लर्निंग ओरिएंटेड होती है, सीखने से हमारी ओरिएंटेड है, हम इसमें कुछ सीखते हैं थ्रू टीचिंग के माध्यम, टीचिंग से भी। अभी देखा जाए बच्चे लर्निंग कर रहे हैं तो वो सीख रहे हैं, बट एक टीचर जब टीच करती है तो तब भी वो लर्निंग कर रही होती है, वो लर्निंग फेस में ही होती है। टीचर अपनी टीचिंग को कैसे इफेक्टिव बनाएगी, टीचर अपनी टीचिंग में जान कैसे डालती है, टीचर अपने अपना टीचर कौन से कौन सा मटेरियल यूज़ करती है, ऑडियो विजुअल एड्स यूज़ करती है, रियल ऑब्जेक्ट यूज़ करती है, उसको बच्चों की इंटरेक्शन लेनी है, तो वो टीचर भी क्या करती है अपनी टीचिंग को सही करने के लिए भी वो क्या है, जब टीचर टीच करती है तो वो भी एक लर्निंग फेस में होती है। और जब बच्चा लर्न करता है वो तो लर्निंग फेस में है ही है ही है, इसलिए बोला गया कि teaching is a learning oriented as learning is a modification of behaviour. Next वो कहते हैं नेक्स्ट आगे बोलते हैं according to Adams, according to Adams, Adams के अकॉर्डिंग क्या है? एडम्स कहता है कि teaching is a bipolar process. Teaching क्या है? Teaching is a, teaching is a bipolar process. वो कहता है टीचिंग एक बाइपोलर प्रोसेस है, यानी कि उसके कहने का मतलब है द्विध्रुवीय प्रक्रिया, जिसमें क्या होता है, ये कहता है इसमें एक टीचर होना चाहिए, एक टीचर होगा और एक स्टूडेंट होगा, तो हो गई टीचिंग, यानी कि टीचर और स्टूडेंट। वो कहता है कि यहाँ पे टीचर हो जाएगा और यहाँ पे स्टूडेंट हो जाएगा तो टीचिंग हो जाएगी, बट नहीं, क्या एक टीचर क्लास में आए और एक स्टूडेंट हो तो क्या टीचिंग हो जाती है? टीचर और स्टूडेंट के साथ में रहते हुए भी टीचिंग नहीं होती। एडम्स की इस बात को गलत साबित किया गया। किसने साबित किया? रेबर्न ने। और अकॉर्डिंग टू रेबर्न कहता है कि टीचिंग क्या है? Teaching is a, teaching is a tripolar process, जिसमें क्या होता है, ट्राइपोलर में उसने बात करा, ऐसे एक ट्रायंगल मैंने बनाई, वो कहता है यहाँ पे टीचर, स्टूडेंट और यहाँ पे कंटेंट, ठीक है। वो कहता है कि एक टीचर को टीच करने के लिए इसके बीच में एक टीचर होना चाहिए, स्टूडेंट होगा, साथ में क्या होना चाहिए, कंटेंट। जब तक वो कहता है कि कंटेंट ही नहीं होगा तब तक टीचिंग नहीं होगी। मीन्स वो कहता है एक टीचर हो, कंटेंट और स्टूडेंट, ठीक है, एक टीचर, एक कंटेंट और एक स्टूडेंट। अगर एक टीचर फॉर एग्जांपल जैसे कि आज मैं हूँ, अगर मैं यूजीसी ना टीच करती होती तो आप लोग मेरे पास नहीं आते, मैं पेपर फर्स्ट ना टीच करती होती, मेरे पास उसका कंटेंट, कंटेंट ना होता, मटेरियल ना होता, तो मैं आप लोगों के कांटेक्ट में नहीं आती, ठीक है ना, आप लोग मेरे कांटेक्ट में नहीं आते। तो इसे ही उसने बोला कि टीचर के पास क्या होता है, कंटेंट, कंटेंट होता है तभी स्टूडेंट उस टीचर के पास जाता है, वो जो उस टीचर के पास जाता है जो स्टूडेंट ने पढ़ना होता है, जो स्टूडेंट ने जो पढ़ना है, जो उससे रिलेटेड जो कंटेंट जिस टीचर के पास है स्टूडेंट उसी के पास जाता है। तो ऐसे टीचर और स्टूडेंट का रिलेशनशिप बनता है। तो उसने बोला कि टीचर, कंटेंट एंड स्टूडेंट। तो आज माना गया है, यही माना गया है कि एक टीचर का जो, जो टीचिंग के जो प्रोसेस है वो एक ट्राइपोलर प्रोसेस है, नॉट अ बाइपोलर प्रोसेस, ठीक है। नेक्स्ट आगे वो बात करता है नेचर ऑफ टीचिंग की।
Nature of teaching, सबसे पहले बात इसमें होती है simple to complex. Simple to complex का मतलब क्या होता है, एक टीचर जब क्लास में आता है तो वो बहुत ही, जो अगर एक टीचर क्लास में आएगा और वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज यूज़ करनी शुरू कर देगा तो बच्चे को समझ में नहीं आएगा। बच्चा कहेगा आए थी पढ़ा कर चलेगी, मुझे समझ में ही नहीं आया क्या पढ़ाया। क्योंकि एक टीचर जब एक बच्चे के लेवल से अप पढ़ाएगा और कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज को यूज़ करेगा तो बच्चे को समझ नहीं आएगा। जब बच्चे को समझ नहीं आएगा तो एक टीचर की टीचिंग बिल्कुल सही नहीं होगी, इफेक्टिव नहीं होगी, बच्चे की इंटरेक्शन नहीं होगी। तो क्या टीचिंग होगी? वो टीचिंग होगी ही नहीं। बच्चे की लर्निंग नहीं हुई, टीचर की टीचिंग नहीं हुई। तो टीचिंग की नेचर क्या है कि जो टीचिंग होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स, मतलब एक सिंपल से कॉम्प्लेक्स की तरफ जाना चाहिए। टीचर को शुरू शुरू में ही सिंपल वर्ड्स को यूज करना चाहिए, जो बहुत से सिंपल से वर्ड होते हैं उनको यूज करे और फिर धीरे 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 वो कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज पर जाए। अगर एक टीचर स्टार्टिंग में ही कॉम्प्लिकेटेड वर्ड यूज कर लेगी तो फिर वो क्या कहते हैं, बच्चे को समझ नहीं आएगा। इसलिए टीचर को स्टार्टिंग में ही सिंपल टू कॉम्प्लेक्स चलना चाहिए, उसे सिंपल से कॉम्प्लेक्स की तरफ आना चाहिए, यानी कि सरल से कठिन की ओर आना चाहिए उसको। नेक्स्ट है आगे इसमें नोन टू अननोन। इसमें क्या होता है, इसमें होता है कि एक टीचर को जानने वाली चीजों से ना जानने वाली चीजों की ओर आना चाहिए। जानने वाली चीजें क्या होती हैं, जिस जिस चीज के बारे में आप जानते हो, जानने वाली चीजों से ना जानने की तरफ, यानी कि एक टीचर ने ये जान लिया, उसको पता लग गया कि आपको इस चीज की नॉलेज है, मुझे इससे आपको इसकी एडवांस नॉलेज देनी है या इससे रिलेटेड कुछ और नॉलेज देनी है, तो टीचर क्या करेगी, आपको जानने वाली चीजों से ना जानने वाली चीजों की ओर लेकर जाएगी, तभी आपकी टीचिंग होती है, वरना टीचिंग नहीं हो सकती। तो नोन टू अननोन प्रोसेस है ये। नेक्स्ट है आगे seen to unseen. Seen to unseen, देखी हुई चीजों से ना देखी हुई चीजों की तरफ जाना, that is a seen to unseen. हर जब आप छोटी क्लासेस में होते हो तो टीचर आपको हर चीज दिखाती है, जैसे कि फर्स्ट से लेके फिफ्थ स्टैंडर्ड तक अब जो टीचर होती है बच्चे को क्या कहते हैं, क्रेच में, प्ले वे में आपको एप्पल, आपको बनाना, हर एक रियल ऑब्जेक्ट आपको दिखाया जाता है, तो डेट इज अ सीन। बच्चा उसको देख के सीखता है। धीरे धीरे जब आप हायर क्लासेस में जाते हो तब आपको हर चीज आपके सामने टीचर प्रेजेंट नहीं करता, ठीक है ना, वो आप एक एब्स्ट्रैक्ट लेवल पे चले जाते हो। हर सीन आपको, हर कोई चीज आपके सामने प्रेजेंट नहीं होती, टीचर सिर्फ उसके बारे में आपको बताती है, that is a seen to unseen उसे बोला गया। नेक्स्ट है आगे कंक्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट, मतलब मूर्त से अमूर्त की ओर। इसमें भी क्या है, कंक्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट मतलब कि मूर्त से अमूर्त की ओर। जो, जो वो मूर्त कंक्रीट का मतलब क्या होता है, वो चीज जिसे आप देख सकते हो, जिसे आप छू सकते हो, डेट इज अ कंक्रीट। ये चीजें कब होती हैं, ये, ये आपकी चीजें जो होती हैं बहुत छोटे लेवल पर होती है, जब बच्चा प्राइमरी एजुकेशन ले रहा होता है, जब बच्चा एलिमेंट्री लेवल पर होता है, डेट इज अ कंक्रीट। जब उसको चीजें दिखा कर टीचर सिखाती है, वो उसको छू सकता है, उसको टच कर सकता है, डेट इज अ कंक्रीट। जैसे क्लास में टीचर मॉडल लेकर आती है तो बच्चे, बच्चे बड़े खुश होकर अपना इंटरेक्शन देते हैं और क्या होता है, बड़े खुश होकर कहते हैं मैम हम इसको छुएं, हम इसको छुएं, हम बताएं इसमें क्या है। विजिट टू जू का एक मॉडल होगा तो बच्चे बहुत सारे खुश होंगे उसके अंदर हॉर्स को देख के, स्पैरो को देखकर, और खुद कहेंगे कि हम आगे आगे इसे टच करके बताएं। डेट इज अ कंक्रीट। वो चीजें जो आपके सामने है जिसे आप छू सकते हो, मेन है जिसे आप छू सकते हो, सबके सामने है, डेट इज अ कंक्रीट। और जिसे आप छू भी नहीं सकते, डू नॉट टच, जिसे आप छू भी नहीं सकते और जो आपके सामने भी नहीं है, that is a abstraction level, that is a abstract. क्योंकि जब आप हायर क्लासेस में जाते हो, जब आप हायर क्लासेस में होते हो तब वहां पर जो टीचिंग होती है वो टीचिंग क्या, वो टीचिंग कैसी होती है, एब्स्ट्रैक्शन के थ्रू होती है, एब्स्ट्रैक्ट मेथड उसके अंदर लगता है। बिकॉज हाई क्लासेस में टीचर आपको लेक्चर मेथड देती है, लेक्चर मेथड के थ्रू आपको टीचिंग करवा, आप, आपकी लर्निंग होती है और टीचर की टीचिंग होती है, तो उसमें हर चीज आपके सामने प्रेजेंट नहीं होती। टीचर सिर्फ एक चीज के बारे में, किसी भी कंसेप्ट के बारे में आपको बताता है और देन आप अपने माइंड के एक परसेप्शन लेवल पर, जब आप एक माइंड के एक लेवल पर जाकर आप सोचते हो कि हाँ ये चीज़ ऐसी होगी, अगर टीचर इमेजिन कर रहा है, अगर टीचर बता रहा है तो बच्चा उसको इमेजिन कर रहा होता है और कहते हैं ऐसी होगी, तो that is a abstract, concrete to abstract हो गई। यहाँ पे होगी seen to unseen, known to unknown, simple to complex. अगला है होल टू पार्ट।
Whole to part. Whole to part का मतलब क्या होता है? पूर्ण से अंश की ओर। पूर्ण से अंश की ओर का मतलब क्या होता है? जैसे फॉर एग्जांपल आज आज मैं आपको टीचिंग एप्टीट्यूड करवा रही हूँ, तो मैंने आपको बोला कि मैंने आज आपको जो करवाना है that is a teaching aptitude, ठीक है। आप लोग कहते हो मैम टीचिंग एप्टीट्यूड में क्या करवाना है, कौन सा टॉपिक करवाना है। जो टॉपिक है और जो टॉपिक है, टॉपिक को क्या बोला गया? पार्ट। टॉपिक को क्या बोला गया? पार्ट। फॉर एग्जाम्पल कि जैसे मैं कहीं बाहर खड़ी हूँ और मुझसे पूछा जाता है कि आप कहाँ खड़े हो, तो मैं कहती हूँ मैं कि मैं, मैं थर्टी फोर सेक्टर में हूँ, तो मैंने एक सेक्टर, सेक्टर का नाम बोला थर्टी फोर। बट अगर कोई मुझसे ये पूछे कि आप थर्टी फोर में कहाँ पर खड़े हो, तो डेट इज अ पार्ट। जब चीज़ों से जब, जब आपकी नॉलेज को ब्रेक करके देखा जाता है, ब्रेक कर दिया जाता है, डेट इज अ पार्ट, वो पार्ट में डिवाइड हो जाती है, पार्ट बन जाती है। तो इसी को क्या बोला गया? होल टू पार्ट। जो टीचिंग है वो आपकी होल टू पार्ट चलती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आज आपको क्या, मैंने कहा कि मैं टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ा रही हूँ, डेट इज अ होल, और मैं उसमें क्या टॉपिक पढ़ा रही हूँ, क्या चीज़ पढ़ा रही हूँ, क्या सब्जेक्ट है, उस टॉपिक के अंदर ही मैं कौन से पॉइंट्स बता रही हूँ, डेट इज अ पार्ट। तो होल टू पार्ट होनी चाहिए टीचिंग। नेक्स्ट है आगे पर्टिकुलर टू जनरल। जो टीचिंग होती है वो पर्टिकुलर टू जनरल होती है। पर्टिकुलर मतलब किसी एक पर्टिकुलर चीज से स्टार्ट होकर बहुत सारी चीजों की तरफ जाना, that is a particular to general. जैसे कि आपको यहाँ बोला जाता है, इसको और क्या क्या बोलते हैं, इसको हम और बोलते हैं इंडक्टिव मेथड। जैसे कि जिसको आप बोलते हो स्पेसिफिक टू जनरल, ठीक है ना, कि आप पर्टिकुलर किसी एक चीज से स्टार्ट होकर बहुत सारी चीजों की तरफ जब जाते हो, that is a particular to general, that is a inductive method. वो कहते हैं टीचिंग जो होनी चाहिए वो इंडक्टिव मेथड के थ्रू होनी चाहिए। मतलब इंडक्टिव मेथड जो होता है वो एग्जाम्पल टू रूल होता है। पहले टीचर बहुत सारे एग्जाम्पल्स को समझाए। इंडक्टिव का मीनिंग क्या आ जाता है यहाँ पर, एक और मीनिंग आता है, उसे बोलते हैं एग्जाम्पल्स टू रूल। कि टीचर क्या करे, पहले बहुत सारे एग्जाम्पल्स दे और एग्जाम्पल्स को डिफाइन बताए, एग्जाम्पल्स के बारे में समझाए, उन्हें बताए, एग्जाम्पल्स को बताए, और देन उसके बाद वो रूल पर आए कि उन एग्जाम्पल्स के थ्रू वो अपने कंसेप्ट पर आ जाए और बच्चे को कंसेप्ट का रूल समझाए। तो that is a particular to general इसे बोला गया, या इसे आप इंडक्टिव मेथड भी बोल सकते हो, इसे आप स्पेसिफिक टू जनरल भी बोल सकते हो, इसे आप एग्जाम्पल टू रूल भी कह सकते हो। तो ये चीजें थी आपकी नेचर ऑफ टीचिंग में। नेक्स्ट है आगे इसी के अंदर Psychological to logical, अभी नेचर ही चल रहा है, साइकोलॉजिकल टू लॉजिकल, कि आपको साइकोलॉजिकल टू लॉजिकल जाना है, यानी कि चीजें जो होती हैं वो साइकोलॉजिकली आप अपने लॉजिक पे जाओ, यानी कि टीचर को टीचिंग जो स्टार्ट करनी चाहिए वो साइकोलॉजी से स्टार्ट करके लॉजिक की तरफ जाना चाहिए, ठीक है ना। यानी कि उसको बच्चे को क्या करना चाहिए, लॉजिक लगाना भी सिखाना चाहिए। नेक्स्ट आ गया एम्पिरिकल टू रैशनल। एम्पिरिकल का मतलब क्या होता है, अनुभव, जिसे आप क्या बोलते हो, एक्सपीरियंस। रैशनल होता है रैशनल विचार वान, ठीक है ना, कि एक टीचर को एम्पिरिकल टू रैशनल होना चाहिए। एम्पिरिकल नॉलेज क्या होती है, जो, जो is empirical knowledge is experimental and a student builds the build his storehouse of knowledge from his observation and, uh, and experience. जो एम्पिरिकल नॉलेज होती है ना, सबसे पहले हमें एम्पिरिकल नॉलेज कहाँ से मिलती है, हमें अपने एक्सपीरियंस से मिलती है। एक्सपीरियंस कहाँ से होते हैं, हमें हमारी ऑब्जर्वेशन से होते हैं। ऑब्जर्वेशन जब हम करते हैं, जब हम चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं, ऑब्जर्वेशन, जब हम किसी चीज़ को ऑब्जर्व करते हैं उसे हम ऑब्जर्वेशन बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कि आपको व-, जैसे आप टीचिंग, आप टीचिंग कर रहे हो तो आपको पीछे बैठा टीचर जब आपको ऑब्जर्व कर रहा है, आपको देख रहा है, डेट इज अ ऑब्जर्वेशन। वो जो देख रहा है, ऑब्जर्व कर रहा है, तो वो अपने एक्सपीरियंस के थ्रू बताएगा ना कि इस टीचर ने टीचिंग कैसी दी है, तो डेट इज अ एक्सपीरियंस, ठीक है। और वो किसके माध्यम से हो रहा है, ऑब्जर्वेशन के माध्यम से। और इन दोनों को, इन दोनों को मिला के क्या बन, बन जाता है, एम्पिरिकल, एम्पिरिकल नॉलेज, ठीक है। तो एक टीचर को एम्पिरिकल टू रैशनल होना चाहिए, विचारवान होना चाहिए, मतलब उसके पास एक्सपीरियंस हो, ऑब्जर्वेशन के थ्रू वो चीज़ों को ऑब्जर्व कर सके, एक्सपीरियंस हो उसको, और अपने एक्सपीरियंस से वो फिर विचारवान होना चाहिए, रैशनल होना चाहिए। मीन्स वो बाद में ये भी बता सकता है, वो बच्चे को गाइड कर सकता है, अपने विचार बच्चे के आगे रख सकता है कि तुम्हें ऐसे करना चाहिए था। उसकी फीडबैक जब वो देता है कि इसमें ये कमी थी, इसको ऐसे इम्प्रूव करो, तुम्हारी टीचिंग में कहीं कमी थी, इंटरेक्शन में कहीं कमी थी, या तुम्हारे कंपोनेंट्स पूरे नहीं हुए, तो फिर वो फीडबैक देता होता है। तो उसमें उसको विचारवान होना चाहिए, उसे एकदम नेगेटिव फीडबैक एकदम टूट के नहीं देनी चाहिए कि तुम्हारे में ये कमी थी, तुमने ऐसे नहीं किया, तुमने वैसे नहीं किया, नहीं, उसे एक आइडियल तरीके से बताना चाहिए। तो डेट इज अ एम्पिरिकल टू रैशनल। और ऐसे ही जब टीचर एक टीचिंग करती है तो वो अपने एक्सपीरियंस के थ्रू करती है, एक्सपीरियंस से वो कहाँ जाती है, रैशनल पे जाती है, रैशनल पे। तो एम्पिरिकल टू रैशनल होती है, और अनुभव और एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस टू ऑब्जर्वेशन। अगला है एनालिसिस टू सिंथेसिस। अगला पॉइंट है एनालिसिस टू सिंथेसिस, मतलब विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, विश्लेषण से विश, विश, विश्लेषण से संश्लेषण की ओर, ठीक है ना। जब आप चीजों को तोड़ देते हो दैट इज अ एनालिसिस, और जब आप चीजों को जोड़ते हो दैट इज अ सिंथेसिस। जब आपको किसी चीज की टीचर नॉलेज देता है, टीचर ने आपको नॉलेज दी, किसी भी चीज के बारे में आपको नॉलेज देता है, आप उस नॉलेज को जब ब्रेक करते हो, ब्रेक कर करके देखते हो, ब्रेक करते हो, तो दैट इज अ सिंथेसिस। और जब उसी नॉलेज से चीजों को इकट्ठा कर लेते हो दैट इज अ सिंथेसिस, संश्लेषण। जब चीजों को इकट्ठा किया जाता है तो एक टीचर को क्या करना चाहिए, अपनी टीचिंग करने के लिए एनालिसिस टू सिंथेसिस पर जाना चाहिए। पहले वो नॉलेज को, नॉलेज को आपकी ब्रेक करती है। जैसे कैसे टीचर आप क्लास में जब टीचर आती है तो वो पीके टेस्टिंग करती है, पीके टेस्टिंग के थ्रू टीचर को पता लग जाता है कि बच्चे को क्या आता है, वो डायग्नोज करती है। देन उसके बाद वो क्या करती है, जो भी नॉलेज आपको होती है वो नॉलेज आपसे वो लेती है, नॉलेज को वो एनालिसिस करती है, तोड़ती है, बताती है, तोड़ तोड़ के बताती है, ठीक है ना। टीचर ने आपको टीच, आपसे वो नॉलेज ली, आपने, आ, टीचर ने फिर आपको नॉलेज दी, आपको लेसन पढ़ाना स्टार्ट किया। जब टीचर ने आपको लेसन पढ़ाना स्टार्ट किया तो डेट इज एनालिसिस, उसने लेसन पढ़ाया, उसने नॉलेज को ब्रेक, लेसन को, लेसन के अंदर जो स्टोरी थी उसने स्टोरी को तीन पार्ट्स में डिवाइड करा। फर्स्ट पार्ट में ये हुआ, सेकंड पार्ट में ये हुआ, थर्ड पार्ट में ये हुआ। टीचर ने एनालाइज करा, देन उसके बाद उसने सारे पार्ट जोड़ दिए, one plus two plus three, जो चैप्टर के, लेसन के, स्टोरी के तीनों पार्ट थे, तीनों को उसने जोड़ दिया। जब उसने तीन पार्ट जोड़े, सिंथेसिस किया, तो उससे एक वो स्टोरी बन गई, एक लेसन बन गया, that is a synthesis. Clear हुआ? एनालिसिस और सिंथेसिस का मतलब क्या होता है? विश्लेषण टू संश्लेषण, यानी कि चीजों को तोड़ना, एनालिसिस टू सिंथेसिस। नेक्स्ट है आगे इसमें, इसी में आगे आ जाता है आपके पास एनालिसिस टू सिंथेसिस हो गया, साइकोलॉजिकल टू लॉजिकल हो गया, इनडेफिनेट टू डेफिनेट।
जब चीजें कोई निश्चित नहीं होती, इनडेफिनेट होती हैं, है ना। It is a psychological fact है ये that the pupil, pupil intellectual development proceeds from indefinite to definite. जो प्यूपिल की इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट होती है वो definite to indefinite to definite ही होती है, क्योंकि प्यूपिल मतलब जो बच्चा है, जो यानी कि जो शिक्षक है, जो यानी कि जो शिक्षार्थी है, यानी कि जो प्यूपिल टीचर है, प्यूपिल है, उसकी जो नॉलेज है वो इनडेफिनेट टू डेफिनेट ही होगी। उसे पहले कई चीज़ों के बारे में पता नहीं होता, कईयों के बारे में पता होता है, तो इनडेफिनेट सा होता है वो, वो इनडेफिनेट से डेफिनेट की तरफ जाता है। तो इसे इसलिए बोला गया कि इनडेफिनेट है। तो टीचर की जो टीचिंग होती है, टीचर की ड्यूटी बनती है कि he should provide the certainty to the uncertain knowledge of the pupil by using the concrete objects, picture and examples. तो टीचर की ये ड्यूटी बनती है कि वो बच्चे को इनडेफिनेट से डेफिनेट की तरफ लेकर जाए, और इनडेफिनेट से डेफिनेट की तरफ लेकर जाने के लिए वो क्या करेगी, वो यहाँ पर कंक्रीट ऑब्जेक्ट्स का यूज करेगी। स्मॉल लेवल पर जब बच्चा छोटा होता है तो वो कंक्रीट ऑब्जेक्ट्स का यूज करेगी। वो बच्चे को सारे भी ऑब्जेक्ट्स जो हैं, जो भी रियल ऑब्जेक्ट्स हैं, बच्चे के सामने लाएगी, बच्चा उनको टच कर सकता है, उनको देख सकता है। तो डेट इज बच्चे के दिमाग में फिर वो चीज़ बैठ जाएगी कि डेफिनेट ये एप्पल ही है, डेफिनेट ये बनाना ही है। तो उसे क्या बोला गया, इनडेफिनेट टू डेफिनेट। ठीक है, इतना क्लियर हो गया। नेक्स्ट, अब आगे हमारे पास हमने जो करना है, इंडक्टिव मेथड क्या होता है और डिडक्टिव मेथड क्या होता है। इंडक्टिव और डिडक्टिव करना है हमने। अब हम बात करते हैं कि what is inductive and what is deductive. Inductive के अंदर क्या होता है, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए इंडक्टिव मेथड को हिंदी में बोलते हैं आगमन विधि, और इसके अंदर नंबर फर्स्ट पॉइंट पर होता है specific to general, examples to rule, observation method, ठीक है। देन उसके बाद इसमें आ जाता है आपके पास bottom up approach. Bottom up approach, known to unknown, used in elementary level, used in elementary level, specific to general, example to rule, observation method, bottom up approach, known to unknown, seen to unseen, used in elementary level पे ये यूज होता है, ठीक है। अब वो ये बात करता है ये क्या चीज़ है। पहले तो कहता है इंडक्टिव क्या होता है, स्पेसिफिक टू जनरल, कि किसी एक स्पेसिफिक चीज़ से स्टार्ट होकर वो बहुत सारी चीज़ों की तरफ जब जाते हैं हम, उसे हम बोलते हैं specific to general. Example to rule, teacher जब कंसेप्ट शुरू टीचर जब कंसेप्ट शुरू करने से पहले बच्चे को बहुत सारे एग्जाम्पल्स देती है, फिर वो आगे रूल पे लेकर आती है, ठीक है। तो उसे हम क्या बोलते हैं, example to rule. Inductive method के थ्रू जब टीचिंग होती है तो टीचर पहले एग्जाम्पल टू रूल चलती है। ऑब्जर्वेशन मेथड, इंडक्टिव मेथड के अंदर आपको पता होना चाहिए, इंडक्टिव मेथड के अंदर थ्योरी बनाई जाती है, थ्योरी बनी बनाई नहीं होती, रेडीमेड थ्योरी नहीं होती, थ्योरी को आप बनाते हो। तो थ्योरी बनाने के लिए सबसे पहले आप क्या करते हो, चीज़ों को ऑब्जर्व करते हो, उनकी ऑब्जर्वेशन करते हो, ठीक है ना। ऑब्जर्व किया जाता है चीज़ों को, जब देखते हो उनको आप ऑब्जर्व करते हो, क्या कितनी सही है कितनी गलत है, ये चीज़ कैसे हो रही है, ये प्रोसेस कैसे हो रहा है, तो उसको क्या बोला जाता है, ऑब्जर्वेशन मेथड। अगला है bottom up approach. Bottom up approach भी होती है। ये जो ये इंडक्टिव मेथड है ये नीचे से स्टार्ट होकर ऊपर की तरफ जाता है, तो that is a bottom up approach इसे बोला जाता है। जो नीचे से स्टार्ट होकर ऊपर की तरफ जाए उसको हम बोलते हैं बॉटम अप अप्रोच। अगला है known to unknown. Known to unknown क्या होता है, जानने वाली चीजों से जब हम ना जानने वाली चीजों की तरफ जाते हैं, बिकॉज ये यूज कहाँ होता है, एलिमेंट्री लेवल पर। अब बच्चा जो है जानने वाली चीजों से बच्चे को ना जानने वाली चीजों की तरफ जब लेके जाते हो, हम जब छोटे बच्चा एलिमेंट्री लेवल में होते हैं, यानी कि फर्स्ट टू फिफ्थ स्टैंडर्ड का बच्चा जो होता है, तो उसको हर चीज के बारे में नहीं पता होता, ठीक है ना। तो इसे क्या बोला गया, known to unknown. Seen to unseen क्या होता है, देखी हुई चीजों से ना देखी हुई चीजों की तरफ जब आप जाते हो, that is a seen to unseen. तो ये होती है इंडक्टिव मेथड। इंडक्टिव मेथड के अंदर आप थ्योरी बनाते हो, थ्योरी बनी बनाई नहीं होती। अगर आपको थ्योरी बनी बनाई होती है, थ्योरी बनी बनाई नहीं होती। तो इसमें क्या होता है, सबसे पहले इसके अंदर होते हैं एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स के बाद क्या आता है? Observation, example, observation, generalisation, testing and verification. ठीक है, यहाँ पे आप थ्योरी भी लिख सकते हो कि थ्योरी भी बनाई जाती है, थ्योरी बेस्ड होता है ये। ठीक है, देन उसके बाद डिडक्टिव मेथड। पहला है इसमें जनरल टू स्पेसिफिक, दूसरा है इसमें एब्स्ट्रैक्ट टू कंक्रीट, अगला है इसमें top down approach, use in higher classes. General to specific, abstract to concrete, top down approach, use in higher classes में यूज होता है ये। Rule to general, unknown to known. ठीक है, इसमें हमने पढ़ना है डिडक्टिव के अंदर हम पढ़ते हैं जनरल टू स्पेसिफिक पढ़ते हैं, एब्स्ट्रैक्ट टू कंक्रीट है हमारे पास, टॉप डाउन अप्रोच है, यूज इन हाई क्लासेस में। देखो जनरल टू स्पेसिफिक का मतलब होता है जब हम बहुत सारी चीज़ों से किसी एक चीज़ की तरफ जाते हैं, that is a general to specific. जैसे कि उसमें हमने पढ़ा था एग्जाम्पल टू रूल, है ना, तो हम इसमें बहुत सारी चीज़ों से जब किसी एक चीज़ की तरफ जाते हैं, that is a deductive. Abstract to concrete का मतलब क्या होता है कि एब्स्ट्रैक्ट लेवल से स्टार्ट होके आप जब कंक्रीट पर पहुंचते हो, एब्स्ट्रैक्ट टू कंक्रीट होती है। टॉप डाउन अप्रोच क्या होती है? जो ऊपर से स्टार्ट होकर नीचे की तरफ आती है। मींस इसमें सबसे पहले थ्योरी बनी हुई होती है, इसमें उसमें आप थ्योरी बनाते हो, इसमें थ्योरी बनी हुई होती है। ये हाई क्लासेस में यूज होता है, ये अननोन टू नोन है ये, ठीक है। ये ना जानने वाली चीजों से जानने वाली चीजों की तरफ जाना है, ये जो ये रूल टू जनरल है आपके पास। तो that is a deductive method, ये आपका डिडक्टिव मेथड है। आज हमने जो मेन पढ़ना है वो है, मैंने आपको इंडक्टिव और डिडक्टिव मेथड बता दिया, टीचिंग बता दिया, टीचिंग क्या और नेचर ऑफ टीचिंग क्या होता है। अब हम पढ़ेंगे फेसेस ऑफ टीचिंग, कि टीचिंग के फेसेस कौन से होते हैं। पहली बात पता होना चाहिए कि टीचिंग के तीन फेसेस होते हैं। That is a pre active phase, interactive phase, that is a post active phase. ठीक है, प्री एक्टिव फेज जब टीचर क्लास में, टीचर की क्लास में जाने से पहले की सिचुएशन, टीचर क्लास में भी एंटर नहीं हुई है, क्लास में जाने से पहले की सिचुएशन, पहले की situation, that is a pre active phase. Class में टीचर जा चुकी है, एंटरिंग कर चुकी है, एंटर हो गई है, that is a interactive phase. Post active phase जब टीचर पूरी तरह क्लास ले चुकी है और वो इवेल्युएशन कर रही है, बच्चों से क्वेश्चनिंग कर रही है, that is a post active phase. Pre active, interactive and post active. Pre active के अंदर क्या होता है? प्री एक्टिव के अंदर जो हमारी पहली बात होती है, सबसे पहले सबसे पहले टीचर क्लास में आती है, क्या देखती है प्री एक्टिव फेज के अंदर? क्लास में नहीं आई है सच्ची, वो क्लास में आने से पहले की सिचुएशन क्या है, टीचर के दिमाग में क्या चलता है, फॉर्मुलेशन ऑफ गोल। क्लास में आने से पहले टीचर अपने दिमाग में एक गोल बनाकर लेकर आती है कि उसे आज ये पढ़ाना है, ये उसका गोल है, उसे चैप्टर डिलीवर करना है, कितना डिलीवर करना है, कैसे करना है, फॉर्मुलेशन ऑफ गोल, लक्ष्य का निर्धारण करना, लक्ष्य का निर्धारण करके आती है। नेक्स्ट आ गया decision making about subject matter.
फिर वो क्या करती है, decision making about subject matter, subject matter से रिलेटेड वो डिसीजन मेकिंग लेती है, डिसीजन लेती है कि उसे कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाना है, ठीक है, subject matter. Arranging the ideas and style of teaching, फिर वो अरेंज करती है, अरेंज द आइडियाज, वो आइडियाज अपने दिमाग में सोचती है कि मुझे क्या आइडियाज देने हैं बच्चों को, कंसेप्ट डिलीवर करते समय इस कंसेप्ट से रिलेटेड मैं बच्चों को क्या एग्जांपल दूंगी, क्या आइडिया दूंगी। Arrange the ideas and style of teaching, and style of teaching. Next है आगे इसमें decision, decision making about teaching strategy, decision making about teaching strategy. फिर वो ये सोचती है, डिसीजन लेती है कि मुझे कौन सी टीचिंग स्ट्रैटेजी को अपनाना है, ठीक है। देन उसके बाद वो ये सोचती है कि डेवलपमेंट ऑफ स्ट्रैटेजी, कि स्ट्रैटेजी की डेवलपमेंट करनी है मुझे, वो कैसे करूँगी मैं, डेवलपमेंट ऑफ स्ट्रैटेजी। कुछ चीज़ें होती हैं जो क्लास में आने से पहले टीचर के दिमाग में चलती रहती हैं, वो होता है formulation of goals, decision making about the subject matter, subject matter से रिलेटेड डिसीजन लेना, arrange the ideas and style of teaching, कि अरेंज द आइडियाज, आइडियाज को अरेंज करना, स्टाइल ऑफ टीचिंग करना, and decision making about the subject teaching strategy, अपनी टीचिंग स्ट्रेटजी से रिलेटेड डिसीजन लेना, देन डेवलपमेंट ऑफ स्ट्रेटजी और स्ट्रेटजी की डेवलपमेंट करना। ये ऐसे कुछ पॉइंट्स हैं जब टीचर क्लास में नहीं जाती और क्लास में जाने से पहले उसकी जो सिचुएशंस होती हैं, उसके दिमाग में क्या चल रहा है, वो कैसे टीच करेगी, कौन सी स्ट्रेटजी अपनाएगी, कौन सा सब्जेक्ट उठाएगी, सब्जेक्ट मैटर कैसे कौन सा उठाएगी, उसकी किस सब्जेक्ट पे कमांड है, वो ये देखेगी मेरी किस सब्जेक्ट पे कमांड है, सब्जेक्ट पे कमांड है तो उस सब्जेक्ट में किस टॉपिक पर कमांड है, वो ये उठाएगी। अरेंज द आइडियाज, कैसे आइडियाज लेगी, स्टाइल ऑफ टीचिंग कैसी होगी, decision making about teaching strategy कैसी होगी उसकी, एंड डेवलपमेंट ऑफ स्ट्रेटजी। ये चार पांच पॉइंट्स हैं जो टीचर के क्लास में जाने से पहले की सिचुएशंस को बताते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आगे इसमें इंटरैक्टिव।
अब टीचर क्लास में एंटर कर रही है और क्लास में एंटर करते ही टीचर क्या देखती है? सबसे पहले टीचर देखती है sizing up of the class, sizing up of the class कि क्लास कैसे लगी हुई है, क्या क्लास में जो चेयर्स हैं सीक्वेंस में लगी हुई हैं, टेबल है क्या अपनी सही जगह पड़ा हुआ है, लेक्चर स्टैंड है क्या वो अपनी सही जगह रखा हुआ है, क्लास बहुत ज़्यादा और वो ख़राब तो नहीं हो रखी, अस्त व्यस्त बिल्कुल ही बहुत ज़्यादा क्लास बिगड़ी तो नहीं है, बिगड़ी तो नहीं हुई, sizing up of the class, furniture अपनी जगह बिल्कुल सेट है कि नहीं। तो सबसे पहले टीचर क्लास में एंटर करते sizing up of the class करती है और सबसे पहले एंटर करते टीचर देखती है कि आज मुझे कितने बच्चों को क्लास में फेस करना है, तो sizing up of the class. Next है आगे diagnose of the learner, diagnosis of learner. फिर टीचर लर्नर को डायग्नोस करती है। कैसे डायग्नोस कैसे करेगी? टीचर डायग्नोस करेगी through the PK testing. PK testing के माध्यम से टीचर बच्चों को डायग्नोस करेगी, ठीक है ना, उनका निदान करेगी। टीचर ये देखेगी बच्चों को कितनी नॉलेज है, उसने जो कंसेप्ट पढ़ाना है क्या बच्चों को उसकी नॉलेज है या उसको बच्चों को उससे ज़्यादा नॉलेज देनी होगी, ठीक है ना। तो वो डायग्नोस करेगी सबसे पहले। जैसे कि डॉक्टर एक पेशेंट को डायग्नोस करता है, वो डायग्नोस कैसे करता है? थ्रू द ब्लड सैंपल। ऐसे ही टीचर बच्चों को डायग्नोस करती है। नेक्स्ट है आगे इसमें ask the questions. Teacher questions भी पूछती है, आस्क द क्वेश्चंस। नेक्स्ट है आगे इसमें एक्शन रिएक्शन और अचीवमेंट, एक्शन रिएक्शन और अचीवमेंट, ठीक है ना, एक्शन रिएक्शन और अचीवमेंट भी होते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट है आगे two types of activities and activities involve in learning. यहाँ पे एक और टाइप आ जाती है टू टाइप्स ऑफ एक्टिविटी, दो टाइप्स की एक्टिविटी होती है, two types of activities and and activities involve in learning.
इसमें हमें करते हैं, पहले टीचर करती है sizing up of the class, class का साइज देखती है, देन वो डायग्नोस ऑफ लर्नर, वो लर्नर को डायग्नोस करती है, देन वो क्वेश्चंस पूछती है, आस्क द क्वेश्चंस, देन उसके बाद एक्शन, रिएक्शन और अचीवमेंट के बारे में वो बात करती है कि एक्शन टीचर जो काम कर रही है, बच्चे जो रिस्पॉन्स दे रहे हैं, रिएक्शन है, और टीचर अचीवमेंट के बारे में यहाँ बात करती है, बच्चों की अचीवमेंट क्या है। Two types of activities and activities involve in learning, ये चीज होती है इंटरैक्टिव फेस में। नेक्स्ट आगे अब हमने करना है पोस्ट एक्टिव। पोस्ट एक्टिव में क्या आएगा? पोस्ट एक्टिव में, पोस्ट एक्टिव में सबसे, सब, सबसे पहले आता है selecting the appropriate testing device, selecting the appropriate testing device. सबसे पहले वो सिलेक्ट करती है कि क्या अप्रोप्रिएट डिवाइस वो यूज करे, ठीक है ना, सिलेक्ट करना अप्रोप्रिएट डिवाइसेस को। नेक्स्ट उसके बाद वो क्या करती है, changing and improving the strategy of, changing and improving the strategy of, changing and improving the strategy of teaching. फिर वो कहती है कि चेंज करना और इम्प्रूव करना टीचिंग की स्ट्रैटेजी को। तो इसमें हम करते हैं सिलेक्टिंग द अप्रोप्रिएट डिवाइस। सबसे पहले वो अप्रोप्रिएट डिवाइस को सिलेक्ट करती है, फिर उसके बाद जब वो टीचर टीच कर चुकी होती है तो वो ये देखती है कि उसकी टीचिंग में कहाँ कमी है, बच्चे की लर्निंग में कहाँ कमी है, तो वो दोनों चीज़ें देखती है। अगर वो ये इसमें ज़्यादातर वो देखती है कि उसकी टीचिंग में कहाँ कमी है, जहाँ कमी होती है उसको वो चेंज करती है या इम्प्रूव करती है। टीचिंग को फार बेटर करने के लिए, टीचिंग अपनी टीचिंग को अच्छा करने और अच्छा बनाने के लिए वो उसके अंदर चेंजेस भी करती है और इम्प्रूवमेंट भी करती है। किस चीज़ में? उसकी स्ट्रैटेजी ऑफ टीचिंग में। तो इसमें दो चीज़ें आती हैं, पहला आता है selecting the appropriate device, second आता है changing and improving the strategy of teaching. तो आज हमने जो करा वो फेसेस ऑफ टीचिंग था, ठीक है, जिसमें मैंने आपको तीन फेज बताए थे, pre active phase, interactive phase और पोस्ट एक्टिव फेज। और मैंने इन तीनों फेसेस के अंदर कौन-कौन से स्टेप्स वेरी करते हैं मैंने आपको वो बताया। तो आज हमारा हो गया एक topic teaching aptitude, what is teaching. Second हमारा हुआ हमारा क्या था, नेचर ऑफ टीचिंग।
Nature of teaching. Third मैंने आपको दो मेथड करवाए थे, इंडक्टिव एंड डिडक्टिव। नेक्स्ट हमने करा फेसेस ऑफ टीचिंग। अब हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे मेमोरी लेवल, अंडरस्टैंडिंग लेवल और रिफ्लेक्टिव लेवल, लेवल्स के बारे में करेंगे, ठीक है। देन हम उसके बाद हम बेसिक रिक्वायरमेंट ऑफ टीचिंग की, टीचिंग की बेसिक रिक्वायरमेंट क्या होती हैं, देन उसके बाद उसके की बिहेवियर और हेल्प और फाइव हेल्पफुल बिहेवियर क्या होते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम इतना करेंगे, ठीक है। Okay, thank you, bye.